आज हम फल रहित अंजीर के पेड़ के बारे में पढ़ेंगे। मरकुस रचित सुसमाचार ग्यारह अध्याय और उसका बारह, तेरह और चौदह पद में। दूसरे दिन जब वे बैतनिय्याह से निकले तो उसको भूख लगी। जब प्रभु यीशु मसीह के चेले और प्रभु यीशु मसीह बैतनिय्याह से निकल रहे थे तो प्रभु यीशु मसीह को बहुत जोर से भूख लगा। वह दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गया कि क्या जाने उसमें कुछ पाए, पर पत्तों को छोड़ कुछ न पाया, क्योंकि फल का समय न था। प्रभु यीशु मसीह को तो भूख लग रहा था, तो प्रभु यीशु मसीह ने दूर से अंजीर का एक हरा पेड़ देखकर निकट गया। प्रभु यीशु मसीह ने दूर से एक अंजीर का हरा हरा पेड़ देखा और प्रभु यीशु मसीह उसके पास गया, लेकिन उस पेड़ में प्रभु यीशु मसीह को फल नहीं मिला, केवल हरे हरे पत्ते दिखे, क्योंकि फल का समय था ही नहीं तो फल कहाँ से लगता। क्या प्रभु यीशु मसीह इस बात को नहीं जानता था कि अभी अंजीर फलने का समय नहीं है, तो मुझे अंजीर के पेड़ से फल कहाँ से मिलेंगे? प्रभु यीशु मसीह को तो केवल हरे हरे पत्ते दिखे वहाँ पर। प्रभु यीशु मसीह पत्तों को देखकर नहीं गया, परंतु फल को प्राप्त करने के लिए गया। इस पर प्रभु यीशु मसीह ने उससे कहा, अर्थात प्रभु यीशु मसीह ने पेड़ से कहा, अब से कोई तेरा फल कभी न खाए। और उसके चेले सुन रहे थे। इसी आयत को हम जब पढ़ते हैं मरकुस ग्यारह का बीस पद में, फिर भोर को जब वे उधर से जाते थे तो उन्होंने उस अंजीर के पेड़ को जड़ तक सूखा हुआ देखा। कुछ दिनों के बाद जब प्रभु यीशु मसीह और प्रभु यीशु मसीह के चेले उसी मार्ग से गुजर रहे थे तो प्रभु यीशु मसीह के चेलों ने देखा कि ये पेड़ तो पूरी तरह सूख गया है। जैसा कि हम इक्कीस पद में पढ़ते हैं, पतरस को वह बात स्मरण आई और उसने उससे कहा, अर्थात पतरस ने प्रभु यीशु मसीह से कहा, हे रब्बी, देख, यह अंजीर का पेड़ जिसे तूने श्राप दिया था सूख गया है। तो दोस्तों, ये अंजीर का पेड़ है कौन? ये अंजीर का पेड़ हम मसीही हैं जो बाहर से हरे भरे दिख रहे हैं। हम जय मसीह कहते हैं, जय यीशु कहते हैं, हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कहते हैं। हम बाहर से हरे हरे मसीही दिख रहे हैं, लेकिन क्या वास्तविक में हमारे अंदर पवित्र आत्मा का फल है कि नहीं है? प्रभु यीशु मसीह देखने आएगा तो हम बाहर से हरे हरे दिख रहे हैं, जय मसीह, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, ये सब तो बाहर से कह रहे हैं, बाहर से लोगों को दिखा रहे हैं कि हम एक अच्छे मसीह हैं, परंतु हमारा जीवन में परंतु हमारे जीवन में पवित्र आत्मा का फल नहीं है तो फिर यीशु को फायदा ही क्या है? भाई, यीशु को तो फल चाहिए, यीशु को पत्ते थोड़ी चाहिए। तो क्या आज हमारे अंदर पवित्र आत्मा का फल है? कई बार हम कहते हैं कि रुको ना भाई, मैं बाद में सुधर जाऊंगा, बाद में बदल जाऊंगा, अभी थोड़ा और समय मुझे चाहिए। कई बार हम दूसरों की तरफदारी भी करते हैं, रुको ना भाई, उसको थोड़ा और टाइम दो, वो बाद में सुधर जाएगा, बाद में उसके अंदर आत्मिक फल लगेगा। लेकिन प्रभु यीशु मसीह को अभी चाहिए, अभी इसी वक्त तुरंत पवित्र आत्मा का फल चाहिए। हम प्रभु यीशु मसीह के पास बहाने नहीं बना सकते। अंजीर के पेड़ से हम सीखें ना, अंजीर का फलने का समय था ही नहीं, तो भी प्रभु यीशु मसीह को उसी वक्त अंजीर का फल चाहिए था। लेकिन उस पेड़ में फल नहीं था तो प्रभु यीशु मसीह ने उस अंजीर के पेड़ को श्राप दे दिया। आज हम मसीही के अंदर पवित्र आत्मा का फल नहीं लग रहा है। हम कहते हैं कि बहुत टाइम है, हम धीरे धीरे सुधर जाएंगे। नहीं, हमें अभी इसी वक्त सुधरना है। अभी इसी वक्त हमारे जीवन में पवित्र आत्मा का फल लगे। तो वो पवित्र आत्मा का फल क्या है? इस वचन को समझने के लिए हमें गलातियों पाँच अध्याय बाईस पद पढ़ना होगा। और यहाँ पर लिखा है, पर आत्मा का फल, अर्थात पवित्र आत्मा का फल जो परमेश्वर हमारे अंदर चाहता है, परमेश्वर हमारे जीवन में चाहता है, ऐसा फल, ऐसा पवित्र आत्मा का फल जो प्रभु यीशु को चाहिए। तो यहाँ पर लिखा है, पर आत्मा का फल प्रेम। हमारे अंदर सबके प्रति प्रेम हो। प्रभु यीशु मसीह ने तो कहा है, यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला, अपने पड़ोसी से अपने समान प्रेम कर। प्रभु यीशु मसीह ने इस संसार में आकर हमें केवल प्रेम के बारे में बताया है। हम प्रेम करें एक दूसरे से, एक दूसरे से प्यार करें। यदि हमारे प्रति किसी ने कुछ बिगाड़ा हो, यदि हमारे प्रति किसी ने कुछ नुकसान किया हो, या हमें कोई बेवजह सताया हो, तो भी हम उसे क्षमा कर दें, हम उसे प्यार करें। हमारे हृदय में किसी के प्रति नफरत मत हो, हमारे हृदय में किसी के प्रति गुस्सा मत हो, हमारे हृदय में किसी के प्रति जलन या द्वेष मत हो, केवल प्रेम ही हो। यदि हम प्रेम को जानेंगे तो समझिए हमने परमेश्वर को जान लिया।
हम परमेश्वर से कहते हैं कि परमेश्वर, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। प्रभु यीशु मसीह, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। परमेश्वर हमसे कहता है, तेरा भाई, तेरा बहन, तेरी माँ, तेरी पत्नी या फिर तेरा पति तेरे पास में है और तूने उससे प्रेम नहीं किया तो तू मुझे क्या खाक प्रेम करेगा? तू अपने बच्चों से प्रेम नहीं किया, तुमने अपने मम्मी पापा से प्रेम नहीं किया तो मुझे क्या खाक प्रेम करेगा? परमेश्वर तो प्रेम है। परमेश्वर का दूसरा नाम प्रेम है। गॉड is love. यीशु ने कहा है, जैसा मैंने तुमसे प्रेम किया वैसे ही तुम भी आपस में एक दूसरे से प्रेम करो। यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो। परंतु हम आपस में लड़ रहे हैं, झगड़ रहे हैं, हम अपने मम्मी पापा से नफरत कर रहे हैं, अपने पत्नी से नफरत कर रहे हैं, अपने पति से नफरत कर रहे हैं, अपने बच्चों से नफरत कर रहे हैं, अपने पड़ोसी से नफरत कर रहे हैं, या किसी से भी हम नफरत कर रहे हैं, तो फिर समझिए हमने परमेश्वर को जाना ही नहीं। फिर लिखा है आनंद। आज हम प्रभु यीशु मसीह में आनंदित हैं कि नहीं हैं? कई लोग आज संसार के दौलत में, संसार के सुख सुविधा में, संसार की खूबसूरती में या फिर अपनी सुंदरता में आनंद करते हैं, लेकिन बाइबल कहती है प्रभु में सदा आनंदित रहो। हमें प्रभु यीशु मसीह में आनंदित रहना है। ये आनंद क्या हमारे हृदय में है? यदि प्रभु यीशु मसीह का आनंद हमारे हृदय में नहीं है तो हमारे अंदर आत्मिक फल नहीं लगा है। पर परंतु हम चाहे जैसे हालात में हैं, जैसे समस्या में हैं, फिर भी हम प्रभु यीशु मसीह में आनंदित हैं, तो इसका अर्थ है हमारे अंदर आत्मा का फल लगा है। फिर शांति, क्या हमारे अंदर शांति का फल है? कई लोग हमें गाली दे दे या फिर हमें झगड़ा करे, तो क्या हम भी उसे झगड़ा करें? क्या हम भी उसे गाली दें? नहीं, हम शांति प्रिय बने। कई बार हमारे जीवन में बहुत सारी समस्याएं भी आएंगी, बहुत उतार चढ़ाव भी आएंगे, तो क्या हम विचलित हो जाएं? यदि हम विचलित होते हैं तो इसका मतलब हमारे अंदर शांति नहीं है। परंतु हम दुनिया की कठिन समस्याओं से गुजर रहे हैं, फिर भी हमारे अंदर शांति है। हम गाली खाने के बाद भी शांत रहते हैं। हमें कोई झगड़ा करता है बेवजह, फिर भी हम शांत रहते हैं। तो इसका अर्थ है हमारे अंदर सच्ची शांति है, क्योंकि हमारा प्रभु यीशु मसीह तो शांति का राजकुमार है। धीरज, क्या हमारे अंदर धीरज का फल लगा है? धीरज का अर्थ है कई बार हमारे जीवन में कठिन समस्याएं आती है, लेकिन इसी बीच में कई मसीह भाई बहन अपना धीरज खो देते हैं। परंतु जिन मसीह भाई बहनों के अंदर परमेश्वर का आत्मा है, वे कभी भी धीरज नहीं खोते। क्या आज हमारे अंदर धीरज है?
कृपा, हम परमेश्वर की तरह कृपालु बने, हम परमेश्वर पिता की तरह दयावंत बने, हम दुश्मनों के ऊपर भी दया करें, अपने पड़ोसियों के ऊपर भी दया करें, हम सबके प्रति कृपा करें। क्या आज हमारे अंदर कृपा का फल लगा है? परंतु यदि हम कहें वह तो मेरे घर खाना खाने नहीं आया, मेरे बुलाने पर भी नहीं आया, तो मैं उसके पास नहीं जाऊंगा, तो ये कृपा नहीं है, ये नफरत की भावना है। नहीं, हमें सबके प्रति कृपा करना है। भलाई, क्या हमारे अंदर आज भलाई का फल लगा है? बाइबल कहती है जो कोई भलाई करना जानता है और नहीं करता उसके लिए वह पाप है। परमेश्वर भला है, इसलिए हम भी भलाई करें। फिर लिखा है विश्वास। क्या आज प्रभु यीशु मसीह के प्रति हमारा विश्वास मजबूत है, सच्चा है? कई बार क्या होता है, जब मसीही सताव बढ़ता है या लोग प्रभु यीशु मसीह के नाम से विरोध करते हैं कि तुम प्रभु यीशु मसीह में मत जाओ, तो हमारा विश्वास कभी-कभी खो जाता है। कई बार संसार की चिंताओं में हमारा विश्वास खो जाता है। तो इसका मतलब है हम अभी भी अविश्वास की दशा में बने हुए हैं। यदि हमारे पास खाने को भी नहीं है तो भी हमारा विश्वास प्रभु यीशु मसीह में पक्का हो। यदि कोई प्रभु यीशु मसीह का विरोध कर रहा है, हमें मना कर रहा है और कह रहा है कि यदि तुम प्रभु यीशु मसीह को मानोगे तो मैं तुम्हारा प्राण ले लूँगा, तो क्या हम वहाँ पर डर जाते हैं कि अरे भाई मैं यीशु को मानूंगा तो ये लोग मुझे मार डालेंगे, मुझे सताएंगे? तो जिनका प्यार परमेश्वर के प्रति सच्चा है, जिनका विश्वास परमेश्वर के प्रति सच्चा है, वे यही कहेंगे, भाई चाहे कोई मुझे मार डाले, कोई सताए, लेकिन मैं प्रभु यीशु मसीह को नहीं छोड़ूंगा, डंके की चोट में कहेंगे। लेकिन जो डरपोक मसीह हैं, जो डरते हैं समाज से, जो डरते हैं संसार के लोगों से, जो डरते हैं मसीह विरोधियों से कि मैं प्रभु यीशु मसीह का नाम खोल कर लूँगा तो ये लोग मुझे सताएंगे, मुझे मार डालेंगे, मुझे छोड़ देंगे, तो वो झूठे मसीह है, उनके अंदर विश्वास का फल लगा ही नहीं है। प्रकाशित वाक्य दो दस में लिखा है, प्राण देने तक विश्वासी रह तो तुझे जीवन का मुकुट दिया जाएगा। फिर लिखा है नम्रता। क्या आज हमारे अंदर नम्रता का फल है? कोई हमें गुस्सा से भी बात करे तो भी हम नम्रता से बात करें, कोई हमें नफरत की भावना से बात करे तो भी हम नम्रता से बात करें। यह है नम्रता। क्या आज हमारे अंदर नम्रता का फल है? और संयम। कई बार हमारे जीवन में ऐसी कठिन परिस्थिति आता है कि हम अपना संयम खो देते हैं, लेकिन नहीं, परमेश्वर के जो सच्चे लोग होते हैं, जिनके अंदर पवित्र आत्मा का फल लगा है, वे संयमी होते हैं, वे धीरज धरते हैं। क्या आज हमारे अंदर संयम का फल है? क्या आज हम छोटी-छोटी बातों में गुस्सा थोड़ी होते हैं? छोटी-छोटी बातों में हमारा मन विचलित थोड़ी हो जाता है?
हमारे अंदर यदि पवित्र आत्मा का फल है तो हम हर समय संयमी बने रहेंगे। ऐसे ऐसे कामों के विरोध में कोई भी व्यवस्था नहीं। तो जितने लोगों के अंदर ये पवित्र आत्मा का फल लगा है तो प्रभु यीशु मसीह ऐसे लोगों से प्रसन्न होता है। परंतु जितने लोगों के अंदर ये पवित्र आत्मा का फल नहीं लगा है, या फिर हम कहें कि हमारे अंदर ये पवित्र आत्मा का फल नहीं है, तो हम सूखे अंजीर के पेड़ के समान हैं। इसलिए मेरे प्रिय भाई बहनों, हम सूखे अंजीर के पेड़ की तरह न बने, हम हरे हरे दिखने वाले मसीह न बने, परंतु हम पवित्र आत्मा का फल लाने वाले मसीह बने। तो महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करे। आमीन।